हेलो एवरीवन, दृष्टि के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में एक बार फिर से आपका स्वागत है। मैं हूं गीतांजलि। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हम UGC NET परीक्षा के भूगोल विषय के यूनिट वाइज विगत वर्षों में कौन से प्रश्न पूछे गए हैं उस पर चर्चा कर रहे हैं। अभी तक हमने वैकल्पिक विषय भूगोल के इकाई 1 से लेकर इकाई 6 तक विषय वस्तु कौन सी रही है और कौन से प्रश्न उस सेगमेंट से पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर्स में, हमने उन पर चर्चा की है। आज हम चर्चा करेंगे इकाई 7 के संदर्भ में कि भूगोल की इकाई 7 से पिछले वर्षों में कौन से प्रश्न पूछे गए हैं। तो ध्यान रखिएगा, आज का जो हमारा वीडियो होगा, हमारी क्लास होगी, वह Unit-7 के संदर्भ में है और इसी से जो प्रीवियस ईयर्स में क्वेश्चन पूछे गए हैं उसी से जुड़ी हुई है। ठीक है, इकाई 7 के यदि हम नाम की बात करें तो इकाई 7 का नाम है सांस्कृतिक, सामाजिक एवं राजनीतिक भूगोल। ध्यान रखिए, यदि हम इस यूनिट के अंतर्गत बात करते हैं कि हम इस यूनिट के तहत क्या क्या पढ़ने वाले हैं, तो इस यूनिट में हम चर्चा करेंगे सांस्कृतिक, सामाजिक और राजनीतिक भूगोल के बारे में, जिसमें हम सबसे पहले संस्कृति के बारे में जानेंगे, इसके उद्भव के बारे में जानेंगे, भारत में कौन कौन सी संस्कृति, कौन कौन से क्षेत्र को कैसे डिवाइड किया गया है, क्योंकि भारत उत्तर से दक्षिण, पूर्व से पश्चिम तक विभिन्न संस्कृति और जातियों वाला क्षेत्र है। तो हम समझेंगे जाति के बारे में, जनजातियों के बारे में, कहाँ निवास करते हैं, क्षेत्र कैसे डिवाइड हैं, इन्हें किन आधारों पर डिवाइड किया गया है। ऐसा ही हम चर्चा करेंगे सामाजिक और राजनीतिक भूगोल के संदर्भ में भी, विश्व के संदर्भ में भी चर्चा करेंगे हम विभिन्न रीजन के बारे में, चाहे अफ्रीका हो, यूरोप हो, एशिया हो या फिर कोई अन्य क्षेत्र। तो इनसे संबंधित कौन कौन सी जनजातियां हैं, क्षेत्र हैं या कौन से लोग वहां निवास करते थे, इसके बारे में भी हम डिटेल से जानेंगे। मुख्यतः यदि हम बात करें इस पूरे क्लास में कि हम किन चीजों, किन टॉपिक्स के बारे में चर्चा करेंगे, तो ध्यान रखिए, चाहे वह सांस्कृतिक हो, चाहे सामाजिक हो और चाहे राजनीतिक, इनसे जुड़े हुए जो भूगोलवेत्ता हैं, जो विद्वान हैं, उनके द्वारा कहे लिखे हुए या कहे गए कथन भी अपने आप में महत्वपूर्ण है और उन कथनों के संबंधित या उन कथनों से भी प्रश्न फ्रेम किए जा सकते हैं। सबसे ज्यादा जरूरी है इन सभी क्षेत्रों से जुड़े या समाज से जुड़ी यदि हम बात करते हैं, संस्कृति से जुड़ी हम बात करते हैं या राजनीतिक भूगोल के संदर्भ में, तो विभिन्न संस्थाएं, उनका कहाँ कहाँ आयोजन होता है, उनके शिखर सम्मेलन कहाँ होते हैं, ये सभी अपने आप में महत्वपूर्ण हो जाते हैं, ये सेगमेंट अपने आप में महत्वपूर्ण हो जाते हैं। तो आइए सबसे पहले देखते हैं Unit-7 से जुड़े हुए विगत वर्षों के प्रश्नों के संदर्भ में कि UGC NET के में या इसके एग्जाम्स में कौन से सवाल पूछे गए हैं Unit-7 से जुड़े हुए। ठीक है, पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से उस शहर को पहचानिए जिसमें कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज की 27वीं बैठक हुई थी।
यानी कॉप 27 के आयोजन वाले शहर का नाम पूछा जा रहा है। आपके पास ऑप्शन है ग्लासगो, शर्म अल शेख, मैड्रिड या बॉन। ध्यान रखिए, यहां यह प्रश्न इस बात को भी सूचित करता है कि यदि आप किसी यूनिट को पढ़ रहे हैं तो उस यूनिट से जुड़ा हुआ करंट अफेयर्स भी अपने आप में महत्वपूर्ण है, क्योंकि जब भी आप किसी भी सेगमेंट को पढ़ते हैं भूगोल के, तो उस भूगोल के उस खास सेगमेंट से कौन सी न्यूज चर्चा में है यह भी UGC NET के एग्जाम में कवर की गई है। क्योंकि कॉप 27 के यदि हम आयोजन की बात करें तो यह वर्ष 2022 में हुआ है, जो कि लेटेस्ट है, और मार्च 2023 के एग्जाम में इस प्रश्न को फ्रेम कर लिया गया है। तो आप समझिए कि करंट अफेयर भी महत्वपूर्ण है, यानी उस सेगमेंट का जो भी समसामयिकी है वह भी आपको जानना जरूरी है। ठीक, अब बात करते हैं कॉप 27 की। कॉप 27 है क्या, आखिर कॉप क्या है? COP means conference of parties. तो विभिन्न पार्टीज के द्वारा जो कॉन्फ्रेंस किया जाता है उसे ही कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज के नाम से जाना जाता है। और 27 क्या है, तो यह संख्या है कि अभी तक कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज किस नंबर तक हुई है। तो ध्यान रखिए 27 के बारे में पूछा जा रहा है, तो कॉप 27 का आयोजन हुआ था मिस्र के शर्म अल शेख में। ठीक, अब मिस्र कहाँ का देश है? मिस्र है अफ्रीका रीजन से संबंधित क्षेत्र। ठीक है, तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा option B, Sharm el Sheikh. COP जो हेल्ड होते हैं या कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज जो कंडक्ट कराई जाती हैं, ये United Nation Framework Convention of Climate Change on climate change के अंतर्गत होती हैं, और इसी के संयुक्त राष्ट्र के फ्रेमवर्क के तहत ही ये कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज का आयोजन किया जाता है। इसका मुख्य उद्देश्य है जलवायु परिवर्तन से संबंधित जो नकारात्मक प्रभाव देखे जा रहे हैं या जलवायु परिवर्तन से बचने के लिए, इसके नकारात्मक प्रभाव से बचने के लिए हमें कौन से लक्ष्य तय करने चाहिए, भविष्य में हमें कौन कौन सी रणनीतियां बनानी चाहिए, किन पॉलिसीज पर काम करना चाहिए वैश्विक लेवल पर, इसके लिए ही सभी पार्टीज एक साथ इकट्ठा होती हैं और विभिन्न क्षेत्रों में इनकी जो पार्टीज हैं इनका आयोजन किया जाता है, इस सम्मेलन का आयोजन किया जाता है। तो ध्यान रखिए कॉप 27 का आयोजन कहाँ हुआ है? मिस्र में हुआ है। इसे अफ्रीकी कॉप के रूप में भी जाना जाता है। दरअसल जलवायु परिवर्तन का सबसे नकारात्मक प्रभाव देखने को मिला है अफ्रीका के रीजन में, और अफ्रीका का बहुत बड़ा क्षेत्र प्रभावित है इससे। जलवायु परिवर्तन के नकारात्मक प्रभावों में भुखमरी, गरीबी जैसे मतलब जो विपरीत परिस्थितियां हैं वे भी वहां पर देखी गई हैं, क्योंकि वहां पर संसाधन तो हैं लेकिन उन संसाधनों के बेहतर तरीके से कार्यान्वयन की व्यवस्था नहीं है। ठीक, इस वजह से जब भी कॉप का आयोजन होता है तो एक क्षेत्र की भी चर्चा की जाती है, क्षेत्र विशेष की चर्चा की जाती है कि किन क्षेत्रों में ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है। अब बात करते हैं, चूंकि हमने बात की कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज के 27वें संस्करण की, लेकिन यहाँ यह भी तो महत्वपूर्ण है कि आखिर कॉप 26 कहाँ पर हुआ था, क्योंकि यदि आप देखिए कॉप 27 पूछा जा रहा है तो कॉप 26 भी पूछा जा सकता है। तो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज के 26वें संस्करण का आयोजन हुआ था कहाँ? ग्लासगो में। ठीक है, और यह ऑप्शन भी ध्यान से देखिए आपके इसमें ऑप्शन में है 2000, माफ कीजिएगा, कॉप 26 का आयोजन हुआ था यहाँ पर। ठीक, कॉप 27 का शर्म अल शेख में। अब कॉप 27 चूंकि इस बार पूछा गया, हो सकता है अगली बार पूछ लिया जाए कॉप 27 की थीम क्या थी, तो यहाँ पर आपको कॉप 27 की थीम के बारे में भी पता होना चाहिए कि कॉप 27 की थीम क्या थी। कॉप 27 की थीम थी टुगेदरनेस या टुगेदर फॉर इम्प्लीमेंटेशन। आपको यहाँ एक साथ आना है कार्यान्वयन के लिए या क्रियान्वयन के लिए। तो शब्द जो सबसे महत्वपूर्ण है वो ध्यान रखिएगा, इम्प्लीमेंटेशन। ठीक है, कार्यान्वयन या क्रियान्वयन के लिए एकजुट या एक साथ होना, यह इसकी थीम थी। अगला प्रश्न है, खाद्य सुरक्षा पर विचार करते हुए निम्नलिखित अफ्रीकी उपप्रदेशों को न्यून पोषण के प्रचलन यानी POU के प्रतिशत, ध्यान रखिए प्रतिशत 2018 के आधार पर पूछा जा रहा है, प्रतिशत के आधार पर अवरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। अवरोही यानी घटते क्रम में व्यवस्थित करने के लिए पूछा गया है। आपके पास देखिए क्या क्या है क्षेत्र है उत्तरी अफ्रीका, पूर्वी अफ्रीका, पश्चिमी अफ्रीका, उप सहारा अफ्रीका। नीचे दिए गए विकल्पों में से सही उत्तर चुनिए। आपके पास ऑप्शन क्या है देखिए, A B C D क्रमशः 4 2 1 3, 2 4 3 1, 3 4 2 1, 2 4 1 3। यदि इस प्रश्न को आप गौर से देखें तो इस प्रश्न में पूछा क्या जा रहा है? खाद्य सुरक्षा को लेकर। खाद्य सुरक्षा को लेकर POU के संदर्भ में प्रश्न फ्रेम किया गया है। यहां यदि हम POU की बात करते हैं तो यह है प्रीवलेंस ऑफ अंडर नरिशमेंट, जिसके लिए इसमें शब्द क्या लिखा हुआ है? शब्द लिखा हुआ है न्यून पोषण के प्रचलन। ध्यान रखिए, दरअसल इसका मतलब होता है अल्प पोषण की स्थिति।
अल्प पोषण की व्यापकता इतनी अधिक हो गई है किस क्षेत्र में? प्रश्न फ्रेम किया गया है अफ्रीका के संदर्भ में, तो यह प्रश्न पूछा जा रहा है अफ्रीका वाले क्षेत्र से जुड़ा हुआ। तो अफ्रीका दरअसल वह रीजन है जहां पर अल्प पोषण की स्थिति बहुत अधिक मात्रा में फैल चुकी है। अब यहां पर पूछा जाए कि आखिर यह POU को मापते कैसे हैं? POU को मापा जाता है इस पूरे क्षेत्र में। यदि अफ्रीका रीजन की बात करें तो इस पूरे क्षेत्र में जो जनसंख्या निवास करती है उस जनसंख्या के कितने प्रतिशत लोगों के पास अपने जीवन को ठीक से यापन करने के लिए या एक दिन का भी भोजन उसके शरीर के लिए जितना चाहिए होगा वह पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध नहीं है। ठीक है, तो इस स्थिति को कह दिया जाता है अल्प पोषण की स्थिति, यानी पोषण युक्त खाद्य पदार्थ की उपलब्धता सुनिश्चित ना हो पाना उस क्षेत्र को, तो उस क्षेत्र को किस रूप में मापा जाता है? POU के रूप में मापा जाता है। और सबसे जो प्रभावित रीजन है अभी वैश्विक लेवल पर POU से, वह है अफ्रीका का क्षेत्र। इसलिए वर्ष 2018 के संदर्भ में पूछा गया है, 2018 के अवरोही क्रम के बारे में आपको बताना है अफ्रीका से संबंधित कि पूरी अफ्रीका रीजन की यदि हम बात करें तो कौन सा रीजन है जो सबसे ज्यादा प्रभावित है, फिर उससे कम, फिर उससे कम और फिर उससे कम। ठीक, तो यदि हम अफ्रीका की बात करते हैं तो सबसे जो ज्यादा प्रभावित क्षेत्र है वहां पर वह है पूर्वी अफ्रीका। ठीक, उसके बाद यदि बात करें उससे थोड़ा सा कम प्रभावित क्षेत्र, ध्यान रखिए उप सहारन अफ्रीका की बात की जाएगी, फिर पश्चिमी अफ्रीका की बात की जाएगी और फिर उत्तरी अफ्रीका की बात की जाएगी। ठीक, तो आप इसी हिसाब से आप इस प्रश्न को हल कर पाएंगे। यानी सबसे बुरी स्थिति किसकी है? पूर्वी अफ्रीका की, यानी नंबर 2। तो देखिए 2 कहां से शुरू है, 2 बी और डी दोनों में है। फिर उससे बुरी, तो उससे थोड़ा सा ठीक स्थिति की यदि हम बात करें तो उप सहारा रीजन है, यानी 2 एंड उसके बाद 4। देखिए 2 4 दोनों में है। इसके बाद यदि हम बात करते हैं उससे थोड़ी सी स्थिति ठीक है तो वह रीजन है अफ्रीका का पश्चिमी क्षेत्र। ठीक, उसके बाद देखिए ऑप्शन 3, यहां पर बी ऑप्शन इस प्रश्न का सही जवाब है। उसके बाद उत्तरी अफ्रीका, ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही आंसर होगा। यह प्रश्न फ्रेम किया गया है क्या, कब? मार्च 2023 में। ध्यान रखिए इसका मतलब यह है कि वर्ष 2018 के प्रतिशत के आधार पर जो आंकड़े उस समय फेमस होंगे, जो आंकड़े उस समय चर्चा में होंगे, उस पर भी सवाल फ्रेम किया जा सकता है, यानी आपको वर्ल्ड लेवल पर भी इसके बारे में चर्चा करनी होगी। ध्यान रखिए सबसे महत्वपूर्ण है इस पूरे चैप्टर में खाद्य सुरक्षा वाला सेगमेंट भी, यानी इस खाद्य सुरक्षा से संबंधित जो रीजन है वह भी आपको जानना जरूरी है, क्योंकि खाद्य सुरक्षा से जुड़ी हुई कई अवधारणाएं काफी फेमस हैं।
इसके संकेतकों में भी देखा जाता है कि आपके पास कितनी मात्रा में वहां खाद्यान्न की उपलब्धता सुनिश्चित है, यानी आपकी एक्सेसिबिलिटी कितनी है वहां पर, अभिगम्यता कितनी है उस पूरे क्षेत्र में, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ये सभी चीजें अपने आप में खाद्य सुरक्षा के लिहाज से महत्वपूर्ण हो जाती हैं। अब बात करते हैं हमारे अगले प्रश्न की और उस पर चर्चा कर लेते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस देश को एक राष्ट्र राज्य के रूप में नहीं माना जाता है? हमारे पास ऑप्शन है बेल्जियम, जापान, मिस्र और स्वीडन। ध्यान रखिएगा, राष्ट्र राज्य के रूप में जो फेमस राष्ट्र हैं उनमें जापान, स्वीडन और मिस्र शामिल हैं, लेकिन बेल्जियम वह क्षेत्र है जिसे राष्ट्र राज्य के रूप में नहीं माना जाता है। ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही जवाब है। बेल्जियम की बात करें तो दरअसल बेल्जियम कई भाषाई क्षेत्रों में विभाजित है, ठीक, और यहाँ पर केंद्र, राज्य और स्थानीय लेवल पर अलग अलग सरकारें काम करती हैं, ठीक। राज्य में क्या है, एक सरकार होती है, वह सरकार अपने पूरे क्षेत्र के भूभाग के संदर्भ में क्या लेने के लिए, निर्णय लेने के लिए स्वतंत्र होती है, क्योंकि वहां जो सरकार है वह स्वशासी सरकार होती है और स्वतंत्र सरकार होती है। राष्ट्र, ध्यान रखिए, एक मनोवैज्ञानिक अवधारणा के संदर्भ में यह चर्चा की जाती है कि प्रत्येक राज्य का प्रत्येक नागरिक जब उस राष्ट्र प्रेम की भावना को अपने आप में ध्यान दे या इसमें इससे अपना लगाव महसूस करे तो राष्ट्र की संकल्पना सामने निकल कर आती है। यदि राष्ट्र राज्य के बारे में प्रश्न पूछा गया है चूंकि, तो ध्यान रखिएगा बेल्जियम इस प्रश्न का सही जवाब होगा, ठीक है। और यह प्रश्न कब पूछा गया है? मार्च 2023 में। चलिए बढ़ते हैं और देखते हैं हमारे अगले प्रश्न को। ध्यान रखिएगा, जब हम राज्य और राष्ट्र पढ़ेंगे डिटेल से आपको इसके बारे में फिर समझ में आएगा, ठीक। बढ़ते हैं हमारे अगले प्रश्न की तरफ, उस पर चर्चा कर लेते हैं। प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से युग में सुमेलित हैं? आपको एक तरफ सांस्कृतिक प्रदेश दिए हुए हैं और दूसरी तरफ राज्य। देखिए प्रदेशों में क्या क्या क्षेत्र है। प्रदेश में है हड़ौती, खानादेश या खानदेश, बघेलखंड, रोहिलखंड, मालवा। अब आपको बताना है कि इस क्षेत्र निम्नलिखित में से जो राज्य सामने दिए हुए हैं क्या उनसे सही सुमेलित है? हड़ौती राजस्थान, खानदेश महाराष्ट्र, बघेलखंड बिहार, रोहेलखंड मध्य प्रदेश, मालवा पंजाब। नीचे दिए गए विकल्पों में से सही उत्तर चुनिए। आपके पास ऑप्शन है ए बी सी डी। क्या क्या है ऑप्शन में? केवल 1 2 3, केवल 2 3 4, केवल 3 4 5, केवल 1 2 और 5। आइए देखते हैं इस क्षेत्र के संदर्भ में। यदि हम बात करें हड़ौती के बारे में तो ध्यान रखिए हड़ौती राजस्थान का एक क्षेत्र है, ठीक है। यदि बूंदी वाला आपने क्षेत्र सुना होगा, बूंदी के शासकों की बात यदि आप करते हैं तो आप आसानी से बता पाएंगे कि यह किससे संबंधित क्षेत्र है। यह राजस्थान से संबंधित क्षेत्र है, यानी हड़ौती के सामने जो राजस्थान राज्य है वह बिल्कुल सही सुमेलन है, ठीक। खानदेश की बात करें, खानदेश एक भौगोलिक क्षेत्र है, कहां पर है? महाराष्ट्र में है, यानी यहाँ पर दूसरा सुमेलन भी सही है, ठीक है। तीसरा है बघेलखंड। बघेलखंड के बारे में ध्यान रखिएगा, बघेलखंड मध्य प्रदेश का क्षेत्र है, जहां रीवा, सतना जैसे, सीधी जैसे जिले शामिल किए जाते हैं। तो ध्यान रखिए क्या कौन सा रीजन हो गया, यह बघेलखंड किसका है? मध्य प्रदेश का है, और बघेलखंड के सामने बिहार लिखा हुआ है, यानी यह सुमेलन सही नहीं है। जब रोहिलखंड की बात आती है तो रोहिलखंड से संबंधित जो सबसे पहले इमेज बनती है, ध्यान रखिए रोहिलखंड, रोहिल यानी रोहिल जनजाति से संबंधित है ये, और यह किस क्षेत्र की है, यह क्षेत्र किस राज्य के से संबंधित है? यह क्षेत्र संबंधित है उत्तर प्रदेश से। उत्तर प्रदेश के उत्तरी रीजन में है रोहिलखंड। ठीक है, तो रोहिलखंड से जुड़ा हुआ राज्य क्या है? उत्तर प्रदेश, ना कि मध्य प्रदेश। तो यह सुमेलन भी गलत है। मालवा के बारे में यदि हम बात करें तो ध्यान रखिएगा, मालवा पंजाब का भी एक रीजन है, पंजाब में एक फेमस क्षेत्र है मालवा। ठीक, मालवा पठार प्लेट्यू की बात करते हैं तो यह मध्य प्रदेश से भी जुड़ा हुआ है। और मालवा की यदि आप मैं बात करते हैं प्रादेशिक प्रदेश की, सांस्कृतिक, माफ कीजिएगा, सांस्कृतिक प्रदेश की यदि आप बात करते हैं मालवा से संबंधित, तो यह पंजाब से संबंधित है, क्योंकि पंजाब को भी कई क्षेत्रों में डिवाइड किया गया है, जिसमें से एक है मालवा। ठीक है, तो मालवा कहाँ किससे संबंधित है? ध्यान रखिएगा पंजाब से, यानी यह सुमेलन बिल्कुल सही है। तो जो सुमेलन आपके पास सही है वह है 1, 2 और 5। ध्यान रखिए 1, 2, 5, यानी ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही जवाब है। नेट जो JRF की मार्च 2023 की परीक्षा में प्रश्न फ्रेम किया गया है। तो जब हम सामाजिक और सांस्कृतिक भारत की बात करेंगे तो हम इन प्रमुख सेगमेंट के बारे में भी चर्चा करेंगे कि भारत को किन किन क्षेत्रों में डिवाइड किया गया है, कहाँ मालवा है, कहाँ पर बघेलखंड है, कहाँ रोहिलखंड है, कहाँ छोटा नागपुर वाला क्षेत्र है, कौन से क्षेत्र हैं जो हिमालयी क्षेत्रों में डिवाइड है, हिमालयी राज्यों में डिवाइड है, कौन सा क्षेत्र है जो अरावली के आसपास आता है, कौन सा रीजन है जो विंध्यन पर्वत के आसपास है, सतपुड़ा रेंज के आसपास है, इनके बारे में भी हम डिटेल से चर्चा करेंगे। साथ में हम यह भी चर्चा करेंगे कौन से क्षेत्रों में कौन सी जनजाति और जाति पाई जाती हैं। ठीक है, क्योंकि ये भी अपने आप में सांस्कृतिक भूगोल का ही क्या है, क्षेत्र है। ठीक, तो इस प्रश्न के सही जवाब की बात करें, ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही जवाब है। बढ़ते हैं हमारे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से जाति की प्रमुख विशेषताओं को प्रस्तुत करते हैं? देखिए जाति, ध्यान रखिएगा, यदि जाति के बारे में पूछा जाए तो यह सेगमेंट किसके अंतर्गत आ जाता है? यह आ जाता है सांस्कृतिक और सामाजिक भूगोल के अंतर्गत। ठीक है, सांस्कृतिक भूगोल में खासकर। तो हम इस पूरे चैप्टर में रेस के बारे में भी पढ़ने वाले हैं, हम कास्ट के बारे में भी पढ़ने वाले हैं और हम ट्राइब्स के बारे में भी पढ़ेंगे। ठीक, आइए देखते हैं कथन जाति से संबंधित। कथन है, जातियां पद सोपानिक रूप में श्रेणीबद्ध होती हैं। पद सोपानिक मतलब एक निश्चित पदों के आधार पर इन्हें डिवाइड किया गया है, इन्हें विभिन्न श्रेणियों में डिवाइड किया गया है। ठीक, दूसरा, उनमें जाति से संबंध व्यवसाय अपरिवर्तनीय रूप में होता है, यानी यदि आपने किसी जाति को विशेष व्यवसाय में देखा होगा तो उससे आने वाली पीढ़ियां भी उसी व्यवसाय को करती हुई आपको दिखाई देती हैं, तो व्यवसाय इसमें परिवर्तनशील नहीं है। ठीक है, तीसरा है, जाति के सदस्य सामान्यतया विषमांगी संस्कृति को साझा करते हैं। ठीक, इसके बाद है उपलब्धियों और कुलीनता का प्रतिफल विभिन्न इकाइयों के मध्य अन्योन्य क्रिया को निर्धारित करता है। इस बात को तो पहले ही आप काट दीजिए। क्यों? क्योंकि कुलीनता का जो प्रतिफल फल है वह विभिन्न इकाइयों के मध्य अन्योन्य क्रिया को निर्धारित नहीं करता। एक के देखिए कुलीन में आप ध्यान रखें इस बात को कि एक के कार्य से दूसरे के कार्य को प्रभावित नहीं किया जा सकता। कुलीन वर्ग अलग ही क्षेत्र है या अलग ही वर्ग माना जाता है, तो किसी भी तरीके की अन्योन्य क्रिया को यह निर्धारित नहीं करती, इस बात को ध्यान रखिएगा। ठीक है, जातियां संगोत्रीय इकाई हैं, बिल्कुल यह बात बिल्कुल सही है, क्योंकि जातियां संगोत्रीय इकाई हैं, इनकी जो गोत्र की बात जब की जाती है तो ये एक समान देखे जाते हैं। देखिए अब इस प्रश्न की यदि हम बात करें कि इस प्रश्न का सही जवाब क्या है, तो ध्यान रखें इस प्रश्न का सही जवाब है कि जातियां पद सोपानिक रूप में श्रेणीबद्ध होती हैं। बिल्कुल सही बात है, आपने अभी तक इस बात को ध्यान से महसूस भी किया होगा आपके अपने समाज में। ठीक है, उनमें जाति से संबंधित व्यवसाय अपरिवर्तनीय रूप में होते हैं, हमने यह भी देखा है, बिल्कुल सही बात है। और यदि तीसरे कथन की बात करें, तीसरा कथन क्या कहता है, जाति के सदस्य सामान्यतः विषमांगी संस्कृति के होते हैं, तो यह बात गलत है, क्योंकि इसमें संस्कृति के बारे में एक तो सबसे पहले ध्यान रखिएगा कि जाति संस्कृति के संदर्भ में बिल्कुल भी नहीं है। ठीक, और दूसरा यह कि यदि आप संस्कृति में से शामिल भी कर लेते हैं तब भी यह विषमांगी संस्कृति को साझा नहीं करती है, क्योंकि यह अपना एक पूरा क्षेत्र विशेष है, इनके अपनी अपनी एक्टिविटीज है। यदि कोई जाति है तो उनकी अपनी अपनी संस्कृति है, अपनी एक्टिविटीज है। ठीक, तो इस तरह इस बात को भी ध्यान रखिएगा। रेस, लेकिन सामान्यतः कई आप डेफिनेशन देखेंगे, कई भूगोलवेत्ता है उन्होंने भी डेफिनेशन दी है, उन्होंने कहा है कि जाति को आप संस्कृति के रूप में परिभाषित ना करें। ठीक है, आगे हम उसे पढ़ेंगे भी कि ऐसा क्यों कहा गया है। तो यहाँ पर कौन से कथन सही है, 1, 2 और 5 इस प्रश्न का सही जवाब है। देखिए कहां पर है, 1, 2, 5 यानी ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही जवाब होगा। यह प्रश्न भी मार्च 2023 के नेट JRF की परीक्षा में पूछा गया था। ठीक है, तो आज के पूरे सेगमेंट में इतना ही। मिलते हैं हमारे अगली इकाई के विगत वर्षों के प्रश्नों के साथ। तब तक पढ़ते रहें, रिवीजन करते रहें। शुक्रिया।